नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Safal study IQ में आपका स्वागत है। हम लोग जो है हिस्ट्री शुरू किए थे और हिस्ट्री में जो हम लोग दक्षिण भारत का इतिहास की चर्चा कर रहे थे। दक्षिण भारत के इतिहास की चर्चा में हमने जो है इससे पहले वाले वीडियो में दक्षिण भारत के संगम काल का जो तीन वंश थे, चेर, पांड्य और चोल, इन तीनों राजवंशों का हमने चर्चा किया था। फिर हमने जो है संगम काल को संगम काल क्यों कहा जाता है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। संगम काल में जो तीन बैठकें हुई थी, सभा हुई थी, तीन गोष्ठी हुई थी कह सकते हैं, उन तीनों गोष्ठी का अध्यक्ष कौन थे, कितने राजा ने भाग लिया था, कौन कौन जो है पुस्तक प्रमुख ग्रंथों का रचना किया गया था, इन सभी का डिस्कशन करेंगे। फिर जो है ये जो संगम काल थे, इन संगम काल में धार्मिक जीवन क्या था, आर्थिक जीवन किस प्रकार से था, किस प्रकार से व्यापार किया जाता था, और फिर इस संगम काल में प्रमुख जो साहित्य की रचना की गई है तमिल साहित्य की, इनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि संगम काल में जो है पांड्य राजाओं के द्वारा हमने पिछले वीडियो में जो है तीन वंशों की चर्चा की थी। तीन वंशों में जो है हमने दक्षिण भारत में बोला था कि जो है एक केरल तट के आसपास ये था चेर राजा, उसके बाद जो है तमिलनाडु का जो दक्षिणी भाग था वहां पर थे पांड्य राजाओं का शासन था, और तमिलनाडु का पूर्वी भाग में जो है चोल राजाओं का शासन था। और इन राजा इन वंशों के सभी राजाओं के बारे में हमने पूरे डिटेल के साथ अब वीडियो अपलोड कर दिया है। ये हमारा पिछला वीडियो था जो हमने इन वंशों के राजाओं के बारे में डिस्कशन किया था। आज हम लोग बात करेंगे इन कालखंड में जो प्रमुख घटनाएं हुई उनके बारे में। तो हम लोग देखते हैं कि संगम काल में ये जो पांड्य राजा है, पांड्य राजाओं के द्वारा जो है तीन संगम का आयोजन किया गया था। तीन संगम बोले तो संगम जो है तमिल भाषा में संगम का मतलब होता है गोष्ठी या सभा, यानी बैठकें हुई थी कह सकते हैं तीन। ये अलग अलग कालखंडों में हुई थी, इनके अध्यक्ष भी अलग अलग थे। तो हम लोग इन्हीं का डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले जो है संगम काल में हम लोग देखते हैं कि सबसे कालखंड में सबसे पहला जो संगम हुई थी, सबसे पहली जो बैठकें हुई थी तमिल साहित्य की रचनाओं को लेकर, ये जो बैठक होती थी कि तमिल साहित्य को कि तमिल साहित्य का किस प्रकार से विकास किया जाए, इसको लेकर जो बैठकें होती थी। तो इसमें पहला जो हुई थी वो जो है चार हज़ार चार सौ अस्सी वर्ष पूर्व हुई थी। हालांकि ये जो कालखंड है उतना यहाँ पर इम्पोर्टेंट नहीं है तमिल साहित्य में या दक्षिण भारत के इतिहास में। और ये हाँ स्थान इंपॉर्टेंट है कि प्रथम जो संगम हुई थी कहाँ हुई थी, तो दक्षिणी मदुरै में मदुरै में हुई थी। और इसके अध्यक्षता किए थे अध्यक्षता किए थे वो थे अगस्त ऋषि और अगस्त ऋषि। और इसमें जो प्रथम जो संगम हुई थी उसमें कुल 89 राजाओं ने भाग लिया था। और इसमें जो जितने भी साहित्य की रचना की गई थी वो जो है वर्तमान में एक भी नहीं है। अब क्यों नहीं है? क्योंकि दोस्तों पहला पहला जो साहित्य का जो स्थान था, यानी पहला जो संगम का जो स्थान था वो दक्षिणी मदुरई था। और कहा जाता है कि दक्षिणी मदुरई जो है समुद्र में विलीन हो चुका है। अब ये कैसा कि समुद्र में विलीन हो चुका है? जी हाँ, जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि आपने पहले पढ़ते थे पुराने बुक में कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु हम लोग पढ़ते थे कि इंदिरा पॉइंट, लेकिन आपको पता होगा कि 2004 में जो विशाल विनाशकारी भूकंप आई थी उसके बाद जो है भारत का जो दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट अब नहीं रहा। वो इंदिरा पॉइंट जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे दक्षिणतम बिंदु था, यानी निकोबार द्वीप से भी सबसे दक्षिण दक्षिण में था। इस कारण जो पहले था इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु, लेकिन वर्तमान में नहीं है, वो जो है समुद्र में विलीन हो गई है। उसी प्रकार से जो है दक्षिणी मदुरई भी जो है समुद्र में विलीन हो गई है। उस और उस वक्त जितने भी साहित्यों की रचना की गई थी वो भी कहा जाता है कि समुद्र में विलीन हो चुकी है, एक भी साहित्य का जो है अवशेष नहीं मिलता है। तो प्रथम जो है संगम के बारे में बस इतना ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। द्वितीय संगम, द्वितीय संगम का जो आयोजन 3700 वर्ष पूर्व किया गया था। हम बार बार बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो है समय कालखंड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको नहीं रटना है। जो भी रटना है, जिसे भी जो याद करना है वो मैं आपको बता दूंगा। और ये जो है दूसरा जो संगम का आयोजन किया गया था ये कपाटपुरम में किया गया था। कपाटपुरम का दूसरा नाम जो है अलय भी है, अलय। और जो है इसमें जो अध्यक्षता किए थे अगस्त ऋषि ने ही जो है दूसरे संगम का भी अध्यक्षता किए थे। इनमें कुल जो है 59 राजाओं ने भाग लिया था। और जो है दूसरे संगम काल में जो है एक प्रमुख रचना किया गया था, एक प्रमुख ग्रंथ लिखा गया था, कह सकते हैं तमिल साहित्य का ये तोलकापियम। और तोलकापियम की रचना करने वाले खुद जो थे तोलकापियर थे। इनका क्या नाम था? तोलकापियर। तो तोलकापियर ने जो है तोलकापियम की रचना किए थे। कब? द्वितीय संगम, द्वितीय संगम में। और उनके अध्यक्षता कौन थे? अगस्त ऋषि। कितना आसान है, पहला और दूसरा दोनों के अध्यक्षता कौन करते हैं? अगस्त ऋषि। देखिए राजा घटते क्रम में जाएंगे, पहले 89 राजा फिर 59 राजा। देखिए शुरू शुरू कोई भी चीज होता है तो बड़ी लोग उत्सुकता के साथ आ जाते हैं कि क्या होगा क्या नहीं, चले जाते हैं। तो शुरू बार में देख रहे हैं 89 राजाओं ने भाग लिया था, फिर दूसरे बार जो है 59 राजा भाग लेते हैं। अब हम लोग बात करते हैं तीसरा संगम के बारे में जो 1850 वर्ष पूर्व हुई थी। और इस ये जो है तीसरा संगम कहाँ पर हुई थी? तो यह वर्तमान जहाँ पर मदुरई शहर है वहाँ पर जो है कहा जाता है कि यह तृतीय जो संगम है इसका आयोजन किया गया था। इसमें अध्यक्ष बदल जाएगा, इसकी अध्यक्षता किया था नक्कियर। क्या है इनके जो तीसरा संगम का अध्यक्षता किन्होंने किया था? तो नक्कियर ने किया था। इन इसमें कितने राजा भाग लेते हैं? तो इसमें जो है 49 राजा भाग लेते हैं। और इसमें भी जो है साहित्य की रचना की गई थी, लेकिन इनका भी जो है कोई भी साहित्य का जो अवशेष नहीं मिलता है यहाँ पर जो है तीसरे संगम के भी। तो हमने देखा याद कैसे करना है, प्रथम संगम के अध्यक्षता अगस्त ऋषि, दूसरे जो है संगम के भी अध्यक्षता अगस्त ऋषि। देखिए अध्यक्ष किन्हों किन्होंने किया था ये इंपॉर्टेंट है। तीसरा का जो है कुछ एक नया करेक्टर मिलेगा नक्कियर, इन्हें याद रखना है। और जो है पहला और तीसरा कहाँ पर? मदुरई में। देखिए मदुरई, दक्षिणी मदुरई या मदुरई का ही है, मदुरई नाम है। तो पहला और तीसरा जो है स्थान है मदुरई, और जो है बीच वाला है कपाटपुरम। और जो है राजा का टर्म है 89, 59 और 49। तो इस तरह से जो हमको याद करना है तीनों संगमों के बारे में। तो अगला हम लोग बात करते हैं इस संगम काल में जो है आर्थिक जीवन किस प्रकार से था, यानी लोगों का जो जीवन किस प्रकार से वो लोग व्यतीत करते थे। तो जनरली जो है लोग जो है पशुपालन और कृषि क्या करते थे संगम काल में भी।
और जो है हाँ इस संगम काल में जो है लोग इसके अलावे जो है सूती वस्त्र का व्यापार बड़ी मात्रा में करते थे। उसके बाद मसाला के व्यापार करते थे, क्योंकि दक्षिण भारत पढ़ रहे हैं तो मसाला तो जाहिर सी बात है मसाला का व्यापार करते थे और मोती का भी व्यापार करते थे। तो यहाँ पर देख रहे कृषि और पशुपालन तक करते ही थे लोग। इसके साथ साथ जो सूती वस्त्र, हमने बताया था सूती वस्त्र के लिए फेमस था कौन, उरई उर जो है सूती वस्त्र, उरई उर का जो सूती वस्त्र वह पूरे विश्व में फेमस था। और मसाला दक्षिण भारत है, मोती का व्यापार किया जाता था इस कालखंड में, और लोग जो है अपने जीविका उपार्जन के लिए कृषि कार्य क्या करते थे और पशुपालन भी करते थे। और जो है ये जो व्यापार देखा जाता है ये दक्षिण भारत का इतिहास यानी वर्तमान का तमिलनाडु क्षेत्र और केरल वाला क्षेत्र यानी दक्षिण भारत का इतिहास उस वक्त जो है पूरे विश्व में कहा जाए तो कहाँ रोम तक सबसे ज़्यादा व्यापार जो होती थी वो रोम के साथ होती थी। रोम कहते वर्तमान का इटली की राजधानी क्या है, रोम ही तो है। इटली कहाँ पर है, एक यूरोप का देश है। आप भूमध्य सागर देख रहे हो तो भूमध्य सागर के उत्तर की ओर देश होगा, देखिए उत्तर की ओर तो इटली है जो भूमध्य सागर में निकला हुआ है पूंछ टाइप से, तो ये वो इटली देश है, तो इटली की राजधानी रोम है, तो वहां तक व्यापार होता था, ये दक्षिण भारत का समझ लीजिए। उसके बाद उस संगम काल में जो जाति व्यवस्था किस प्रकार से थी, तो संगम काल की जाति व्यवस्था उत्तर भारत से एकदम विपरीत थी। उत्तर भारत से विपरीत मतलब उत्तर भारत में किस प्रकार की जाति व्यवस्था थी, तो हम लोग देखते हैं कि उत्तर भारत में जो चार प्रकार का जो जाति व्यवस्था था, सबसे पहले थे ब्राह्मण लोग, सबसे पहले कौन थे, ब्राह्मण, उसके बाद आते हैं क्षत्रिय, फिर जो है वैश्य और फिर लास्ट में शूद्र। इस चार प्रकार के जाति व्यवस्था में बटा हुआ था उत्तर भारत उस कालखंड में, यानी पहली, दूसरी और तीसरी सदी में। लेकिन जो हम लोग दक्षिण भारत का इतिहास देखें तो दक्षिण भारत में जो है इस तरह का जाति व्यवस्था नहीं देखने को मिलता है। जाति व्यवस्था देखने को नहीं मिलता, बस ऊंच नीच था, जो व्यापारी वर्ग थे और जो एक जो यानी कि वहाँ जो काम करते थे अंडर में, जो दास लोग थे और सामंत, तो दो ही तरह का जो है वन यानी कह सकते हैं समाज दो ही वर्ग में बटा हुआ था। एक तो सामंत होते थे जो बड़े व्यापारी लोग होते थे, और दूसरा होते थे दास लोग होते थे जो उनके अंडर काम करते थे। बस इसी तरह की जो है समाज बटा हुआ था। अगला हम लोग बात करें ये जो संगम युग था यानी संगम काल था, इस वक्त इस वक्त जो धार्मिक जीवन किस प्रकार से था, तो संगम काल में हम लोग धार्मिक जीवन की बात करें तो संगम काल में प्रमुख जो देवता होते थे संगम काल के, वो थे मुरुगन। प्रमुख जो देवता क्या नाम था, मुरुगन नाम था, मुरुगन। और मुरुगन का अभी वर्तमान नाम है सुब्रमण्यम। वर्तमान में क्या कहा जाता है मुरुगन को, सुब्रमण्यम। अब सुब्रमण्यम के नाम से आप जो है एक फेमस जो है अभिनेता को जानते होंगे जिनका नाम है सुब्रमण्यम स्वामी। तो जी हाँ, सुब्रमण्यम नाम कहाँ से आया है, तो दक्षिण भारत के तमिल साहित्य में प्रमुख देवता का नाम है सुब्रमण्यम। पहले जो है मुरुगन कहा जाता था। दूसरे प्रमुख देवता है कार्तिकेय। कार्तिकेय ये कौन है, तो आपको पता होगा कि ये जो है शिव के जो है द्वितीय पुत्र, पहले हुए कौन, एक गणेश हुए, उसके बाद कार्तिक, वही कार्तिकेय है दूसरे प्रमुख देवता दक्षिण भारत के यानी तमिल साहित्य में।
अगला देखा जाए तो साहित्य की रचना की गई थी, हमने बताया था। तो साहित्यों की रचना, जी हाँ, तमिल साहित्यों की रचना की गई थी। तमिल साहित्य का विकास के लिए तो ये तीन संगम का जो आयोजन किया गया था। इसमें जो प्रमुख साहित्य है जो इंपॉर्टेंट है और इस साहित्य से हमेशा अक्सर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला जो साहित्य है वो है तोलकापियम, और तोलकापियम जो है एक प्रमुख जो है तमिल साहित्य है। और इस तोलकापियम की रचना हमने पहले ही बताया तोलकापियर ने किया था, और कब किया था तो द्वितीय संगम के समय किया था। तो तीसरा जो साहित्य है वो है तिरुकुराल, और तिरुकुराल बोलिए या फिर कुराल बोलिए, तिरुकुराल और कुराल ये जो है तमिल साहित्य का बाइबल है। तमिल साहित्य का बाइबल किसे कहा जाता है तो तिरुकुराल या फिर कुराल, इसे जो है तमिल साहित्य का बाइबल कहा जाता है। अगला जो इंपॉर्टेंट है वो है जीवक चिंतामणि। जीवक चिंतामणि जो साहित्य है ये किस धर्म से है तो सबसे पहले जैन धर्म से। जीवक चिंतामणि जो पुस्तक है वो जैन धर्म से रिलेटेड है। क्यों जैन जैन धर्म से रिलेटेड है तो कहा जाता है कि जीवक चिंतामणि में एक कहानी है जिसमें बताया गया कि एक राजा का बेटा यानी राजकुमार जो है जैन धर्म से प्रभावित होकर जो है जैन धर्म अपना लेता है। इसकी चर्चा है किसमें, जीवक चिंतामणि में। तो जीवक चिंतामणि किस जो है धर्म से रिलेटेड है तो जैन धर्म से रिलेटेड है। इसमें किस बात की चर्चा है तो एक राजा का बेटा जो है जैन धर्म अपना लेता है, इसकी चर्चा है, ठीक, जीवक चिंतामणि में। अगला हम लोग बात करते हैं शिल्पाधिकारम। क्या पुस्तक नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है शिल्पाधिकारम। शिल्पाधिकारम जो है तमिल साहित्य में बहुत ही फेमस पुस्तक है। वर्तमान में भी देखा जाए तो तमिल साहित्य में सबसे जो प्रचलित प्रचलित जो पुस्तक है शिल्पाधिकारम है। और ये प्रचलित पुस्तक रहे या नहीं रहे, लेकिन इसके अंदर जो कहानी है वो जो है तमिल साहित्य में बहुत ही फेमस है। क्या कहानी है थोड़ा सा सुन लीजिए। शिल्पाधिकारम में जो है एक पायल की कहानी है। पायल की कहानी किस प्रकार से है, इसमें से इसमें जो है तमिल साहित्य में जो ये शिल्पाधिकारम लिखा गया है, इसमें जो है एक व्यापारी जो बहुत बड़ा बिजनेसमैन कोलन की कहानी है और उसकी पत्नी का नाम है कन्नगी। उनकी उनकी पत्नी का क्या नाम है, कन्नगी। तो ये जो कोलन जो बहुत बड़ा बिजनेसमैन था, बहुत बड़ा व्यापारी था, उनकी कहानी है, उनकी पत्नी कन्नगी। और होता है कि ये जो कोलन है जो एक व्यापारी है, उसका प्रेम संबंध जो है हो जाता है किनके साथ, एक नर्तकी, एक डांसर के साथ जिनका नाम रहता है माधवी। तो यहाँ पर ट्रायंगल टाइप से एक जो है प्रेम कहानी है, ट्रायंगल त्रिकोणीय प्रेम कहानी है, जिनमें जो है कोलन और उसकी पत्नी कन्नगी, और जो है लेकिन जो है कोलन दूसरे जगह जो है फंस जाता है एक नर्तक, एक डांसर के साथ जिनका नाम रहता है माधवी। तो माधवी के प्रेम में फंस जाता है कोलन, और जो है लेकिन हम लोग देखते हैं कि और जो है माधवी इसको खूब लुटता है, यानी धन दौलत पूरा लुटता है माधवी, पूरा ऐशमौज करता है दोनों, कौन, कोलन और माधवी। फिर देखा जाता है कि समय के साथ पूरा जो है धन लुटाते जाता है कोलन माधवी के प्यार में। फिर एक वक्त ऐसा आता है, क्योंकि व्यापारी था, पैसा कब तक चलेगा, एक वक्त ऐसा आता है कि जो है कोलन का धीरे धीरे धन जो है खत्म होने को लगता है और खत्म हो ही जाता है। तब जो है माधवी इसको छोड़कर चली जाती है। कौन छोड़ के चली जाती है, कोलन को जो है माधवी छोड़कर चली जाती है। तो फिर कहाँ जाए, इंसान वही घर लौट के आता है अपनी पत्नी के पास, यानी कन्नगी के पास, यानी कोलन आता है और अपनी जो है कन्नगी को तो पता ही रहता है कि ये जो है गलत रास्ते में भटक गया था, फिर भी जो है कन्नगी अपने पति कोलन को एक्सेप्ट कर लेता है, इन्हें स्वीकार कर लेता है और देखते हैं कि वो लोग का जो घर की आर्थिक स्थिति है बहुत ही दयनीय हो जाती है। तो पहले व्यापारी थे, अब फिर से व्यापार करना है, तो फिर से व्यापार यानी बिजनेस करने के लिए तो पैसे की जरूरत है। तो घर के आर्थिक तंगी को देखते हुए जो है ये जो कौलन की पत्नी कन्नगी जो है कोलन को कोलन को आप ताकि कोलन अपना व्यापार फिर से शुरू कर सके, इसके लिए जो है कन्नगी अपना एक पायल जो है बाजार में जाके बेच देती है और इससे जो भी पैसा आता है ना उससे जो है कोलन फिर से व्यापार शुरू करता है। लेकिन यहाँ पर हो जाता है एक बेड़ा गर्क। लेकिन यहाँ पर होता है कि ये लोग मदुरई शहर के जो राजा और रानी, वहाँ पर राजा रानी का समयकाल ये था उस वक्त दक्षिण भारत में भी, तो वहाँ पर एक रानी जो रानी थी, रानी का पायल गुम हो गया था। क्या हो गया था? रानी का जो एक पायल गुम हो गया था और वो जो है पूरे शहर में ढोल पिटवा दी कि रानी का पायल जो है गुम हो गया है और किन्हीं अगर सोनार के पास अगर पता चला है कि किन्हीं ने अगर ये जो है पायल बेचा है तो आप लोग जो है सूचित करें। इस प्रकार का जो है ढोल पिटवा दी रानी पूरे साम्राज्य में, अपने साम्राज्य में। तब जो है वहाँ पे दूर दूर तक ये मैसेज पहुँच गया, पूरे राज्य में फेमस गया, सभी लोगों में डर का माहौल आ गया कि रानी का जो है पायल गुम हो गया है, अब इसे तो खोज के देना ही होगा, पता लगवाना ही होगा। तो देखिए किस प्रकार से जो गलत ये लोग का समयकाल चल रहा था कि कन्नगी ने जस्ट जो है अपना पायल बेची थी ताकि अपने पति फिर से व्यापार शुरू कर सके और फंस गई कन्नगी। वो जो सुनार जिसके वहाँ ये कन्नगी अपना पायल दी थी, उन्होंने जाके बता दिया रानी के वहाँ कि जो है मुझे एक जो है औरत जो है मैं अपना पायल दी, सॉरी एक पायल दी है और हो सकता है कि आप ही का हो। बस क्या था, रानी को जो रानी के द्वारा बुलाया गया कन्नगी कन्नगी को और ये नहीं देखा गया कि किसका पायल है, सीधे जो है रानी ने जो है इन्हें मृत्युदंड की सजा देती है। तब कहा जाता है कि जब मृत्युदंड की सजा सुनाई गई कन्नगी को, उस वक्त जो है उस वक्त कन्नगी ने जो है मदुरई शहर के नष्ट होने की श्राप दी थी और कहा जाता है कि उसके बाद मदुरई शहर जो है नष्ट हो गया था। तो इस प्रकार की कहानी है। और उसके बाद जो है कन्नगी को जो है मृत्युदंड की सजा दी जाती है और फिर कौलन अपना व्यापार तो शुरू करते हैं। और ये जो है ये जो कहानी है इसी से प्रभावित होकर कहा जाता है कि हमने एक पढ़ा था कि एक पत्नी पूजा जो चेर राजा थे, चेर राजा, ये तो चेर राजा थे, चेर राजा में कौन थे? सेर सेनगुटुवन। चेर राजा में एक राजा थे जिनका नाम था सेनगुटुवन, सेनगुटुवन। और हमने बताया था कि सेनगुटुवन को लाल चेर के नाम से जाना जाता है। और जो सेनगुटुवन ने पत्नी पूजा या पत्नी को क्या बोलते हैं, कन्नगी बोलते हैं, कन्नगी पूजा शुरू किया था। तो क्यों किया था जानते हैं? इसी जो कहानी से प्रभावित होकर, इसी जो है स्टोरी से प्रभावित होकर सेनगुटवन जो एक राजा था चेर वंश का, उन्होंने जो है ये जो है पत्नी पूजा शुरू किया था कि एक पत्नी किस प्रकार से होती है, पत्नी जो है कितना त्याग देती है अपने पति के लिए, अपने पति के गलत रास्ते की जानकारी होते हुए भी उन्हें फिर से एक्सेप्ट कर लेती है ये जो है कौन, कन्नगी। तो इस प्रकार के त्याग बलिदान को देखते हुए जो है कन्नगी पूजा शुरू किए थे, शुरू किए थे कौन, सेनगुटवन। तो कन्नगी पूजा किससे रिलेटेड है कहा जाता है, कहीं ना कहीं ये जो है शिल्पाधिकारम में जो कहानी है, पायल की कहानी है, यहीं से जो है ये रेफरेंस लिया गया सेनगुटवन के द्वारा। अगला जो कहानी है देखिए, प्रेम प्रसंग किसका किसका चल रहा था, तो चल रहा था आ, हमने बताया था कौन राजा, व्यापारी का नाम था कोलन और माधवी। तो कोलन और माधवी तो खूब एक दूसरे से मिले, तो मिले तो उनके बीच जो एक संतान उत्पन्न होता है जिनका नाम रहता है मणि मेखला। क्या नाम रहता है, मणि मेखला। तो आगे जो कौलन और माधवी के बीच जो उत्पन्न संतान की कहानी है वो है उस वो पुस्तक का नाम है मणि मेखला में पूरा डिटेल से दिया गया है कि ये जो है कौलन और माधवी के बीच जो उत्पन्न संतान है वो बाद में जो है बौद्ध धर्म अपना लेता है, इसकी चर्चा और उसके बारे में जो मणि मेखला जो लड़का का नाम रहता है उसके सारी डिटेल्स, उनका कहानी जो है आगे एक पुस्तक है मणि मेखला के नाम से, उस पुस्तक में चर्चा की गई है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तमिल साहित्य में जो गिने चुने कुल कुछ जो फेमस पुस्तक है उनमें से पहला हुआ तोलकापियम और दूसरा हुआ तिरुकुराल या कुराल, और तीसरा हुआ जीवक चिंतामणि, चौथा हुआ शिल्पाधिकारम और मणिमेखला। तो शिल्पाधिकारम और मणिमेखला तो एक दूसरे से रिलेटेड है कह सकते हैं। ये पहला वंश है, वो द्वितीय वंश की कहानी है। जबकि तोलपा तोलकापियम में पूछा जाता है कि इसका रचना तो तोलकापियर ने किया था, तमिल साहित्य है। तिरुकुराल या कुराल बोलिए, यह जो है बाइबल कहा जाता है तमिल साहित्य का, और जीवक चिंतामणि जैन धर्म से रिलेटेड है, जिसमें एक राजा के बेटे की जो है जैन धर्म अपनाने की चर्चा है। तो बस इतना ही जो साहित्य की रचना की गई, साहित्यों की रचना की गई है जो फेमस है और अक्सर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और अगला हम लोग शुरू करेंगे दक्षिण भारत का और भी इतिहास के बारे में बड़े इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।